हेलो स्टूरेंट्स आज जो है हम नागरिक शास्तर का प्रगरन तीन देखेंगे केंद्री कार्यकारी मंडल जैसे कि इसके पिछले पाट में हमने केंद्री अस्तर पर विधान मंडल अर्था संसत की रचना और कार्य प्रणाली का अध्यन किया था जिसमें हमने देखा था कि किस तरह से कानून विधेयक बनाये जाते हैं अब प्रस्तुत पाट में हम केंद्री कार्यकारी मंडल का अध्यन करेंगे सबसे पहले हम संग शाषन की सरचना देखेंगे केंद्री कारी कारी मंडल में सबसे पहले हम देखेंगे कि संग सासन की सरचना किस प्रकार से होती है संग सासन अर्था केंद्र सासन अब यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि संग सासन का क्या अर्थ हता है संग सासन अर्था केंद्र सासन अब केंद्र सासन या संग सासन की निमनलिकित प्रमुक घटक होते है जिसमें संग सासन में सबसे प्रमुक होता है राश्ट्रुपती और राश्ट्रुपती के बाद जो है यहाँ पर उसके दो भाग किये जाते हैं संग सासन के एक होता है विधान मंदल और दूसरा होता है कार्यकारी मंदल विधान मंदर के अंतरगत दो भाग आते हैं लोग सभा और राज्य सभा और कारिय कारी मंदर के अंतरगत आता है प्रधान मंत्री एवा मंत्री मंदर तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है कि संग शासन के कितने भाग है तो संग शासन के दो भाग है विदान मंदल और कारीकारी मंदल विदान मंदल के कौन से प्रमुक दो भाग है तो विदान मंदल के प्रमुक भाग लोग सभा और राज्ये सभा है कारेकारी मंदल के प्रमुक बहाग कौन सा है तो कारेकारी मंदल के प्रमुक जो है वह प्रधान मंथ्री और मंथ्री मंदल होते हैं विधान मंदल, कारिय कारिय मंदल और न्याय मंदल ये सासन संस्थाओं की तीन साखाएं होती है यहां पर सासन जो हमारा सासन चलता है किसी भी देश का तो इन तीन भागों के आधार पर चलता है विधान मंदल, कारिय कारिय मंदल और न्याय मंदल और जन्ता का हिद्ध्यान में रख कर जन्ता के कल्याण के लिए कार्य करते हैं यह अब जानते ही हैं संसदी सासन प्रणाली में कार्यकारी मंडल और विधान मंडल का ही उंग होता है ये जो है संसदी सासन प्रणाली के प्रमुख अंग कौन से हैं संसदी सासन प्रणाली के प्रमुख अंग कार्यकारी मंडल और विधान मंडल होते हैं और विधान मंडल के लिए ही उत्तरदाई होता है और इसी प्रकार से संसरी सासन प्रणाली में कारे कारी मंडल, विदान मंडल का अंग होता है और विदान मंडल के लिए उत्तरदायित होता है तो कुछ बाते जो विशेश हैं जैसे यहाँ पर दो बच्चों के बीच में वार्ता लापुई है उसे बताया गया है कि रम राश्ट्रपती समवेधानिक प्रमुक और प्रधानमंत्री कार्यकारी प्रमुक है तो यहाँ पर राश्ट्रपती जो है राश्ट्रपती देश के नामधारी प्रमुक होते हैं और जबकि प्रधानमंत्री वास्तविक रूप से कार्यकारी प्रमुक होते हैं अब यहाँ पर दोनों के बारे में पूछा गया तो राश्ट्रपती जो है यह प्रमुक तो है लगिन केवल नाम का है और सारे अधिकार जो है यह प्रधानमंत्री के पास होता है प्रधानमंत्री यह कार्यकारी मंडल का प्रमुक होता है अभी जैसे विद्या ने का मुझे ऐसे लगता है कि प्रधान मंत्री राष्ट्रपती को नियमित रूप से मिलते हैं और वे सासन किस प्रकार चलाते हैं इसकी जानकारी देते हैं तो प्रधान मंत्री जो है नियमित रूप से राष्ट्रपती से मिलते हैं और उन्हें सासन की विशे में जानकारी देते हैं यह वद्ध्यान में रखिए और राश्रुपती को प्रधान मंत्री के माध्यम से देश के शासन नए नए कानून नीतियां आधि की जानकारी प्राप्त करने का अधिकार होता है तो राश्रुपती जो है वो प्रधान मंत्री से देश के शासन के बारे में नए ने कानून के बारे में नीतियों के बारे में वह जानकारी प्राप्त कर सकता है अब इसी कड़ी में हम आगे देखेंगे इस कार्यकारी मंडल में किन का समावेश रहता है सविधान के संदर्ब में कौन से प्राउधान किये गए है कार्यकारी मंडल लोगों के हित के लिए कैसे अपनी नीतियां बनाता है आदी बातों को हम कार्यकारी मंडल के अंतरगत पढ़ेंगे क्योंकि विदान मंडल के बारे में इसके पहले ही हमने लोकसभा और राज्यसभा के बारे में हम पढ़ चुके हैं इसके पिछले पीरियड में इसके पिछले चैप्टर में हमने लोगसभा और राज्यसभा के बारे में पढ़ा था तो इस बार जो है इस चैप्टर में हम कार्यकारी मंडल किस प्रकार से कार्य करता है किस प्रकार से वह नियम कानून बनाता है और इसके प्रमुक कौन होते है उसके विशे में हम अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे भारत के केंद्रिय मंदल में राश्रुपती प्रधार मंत्री और मंत्री मंदल का समावेश होता है अब यहां पर एक प्रश्न बनता है कि भारत केंद्रिय मंदल में किनका समावेश होता है तो हमें उत्तर स्वरूप मिलता है कि भारत के केंद्रिय मंदल में राश्ट्रपती, प्रधान मंत्री और मंत्रि मंदल का समावेश रहता है अब सबसे पहले हम देखेंगे राश्ट्रपती कि राश्ट्रपती जो है वह कार्यकारिमंदर में किस स्वरूप में कार्य करता है और उसका चुनाव कैसे किया जाता है भारत के सविधान में प्रावधान जो भी नियम कानून बनाये गए हैं प्रावधानों के अनुसार राश्ट्रपती सर्वोच राश्ट्रप्रमुख है अब यहाँ पर एक वाक्य के लिए प्रुष्ण बनता है कि राश्ट्रप्रमुख कौन है तो भारत के सविधान के अनुसार अगर हम देखते हैं तो राश्ट्रपती सर्वोच राश्ट्रप्रमुख होता है राश्ट्रपती का पद बहुत ही सम्मान और प्रतिस्था का पद है और वे गड़तंत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं अब यहां पे एक प्रश्न बनता है कि राश्रुपती का पद देश का सर्वोच पद है कारण लिखो पहला कारण है कि भारत के राश्रुपती भारती गड़तंत्र का प्रतिनिदित्व करते हैं दूसरा सविधान में राश्रुपती को देश की संपूर्ण कारेकारी सत्ता प्रदान की है और इसलिए राश्रुपती का पद देश का सर्वोच पद है सविधार ने राश्ट्रपती को देश की संपूर्ण कारेकारी सत्ता दी है और देश के साशन राश्ट्रपती के नाम से ही चलता है देश का साशन किसके नाम से चलता है तो देश का साशन राश्ट्रपती के नाम से चलता है ऐसा होने पर भी प्रत्यक्ष रूप में प्रधान मंत्री और उनका मंत्री मंदल ही साशन चलता है इतना सबको सम्मान का पद है उसे अधिकार दिये गए है किन्तु जो प्रमुक होता है रत्यक्ष रूप में जो देश को चलाता है वह है प्रधान मंत्री और उनका मंत्री मंदर और इसलिए राश्रपति नामधारी समवेधानिक प्रमुक है तो प्रधान मंत्री कार्यकारी राश्रपति खाली नाम का होता है किन्तु काम का जो होता है कार्यकारी जो होता है वह प्रधान मंत्री होता है अब यहां पर आपको एक कार्य लिखो के लिए प्रश्न बनता है कि राश्रपति नामधारी समवेधानिक प्रमुक होता है तो प्रधान मंत्री कार्यकारी प्र सविधान ने राश्रपती को देश की संपूर्ण कारी-कारी सत्ता दी है। दूसरा पॉइंट देश का सासन राश्रपती के नाम से ही चलाया जाता है। तीसरा पॉइंट ऐसा होने पर भी प्रत्यक्ष रूप में प्रधान मंत्री और उनका मंत्री मंडिल ही सासन चलाता है अता या इसलिए राश्ट्रपती जो है वह खाली नामधारी सम्वेधानिक प्रमुख है तो प्रधान मंत्री कारियकारी प्रमुख होता है अब इसी कड़ी में हम आगे देखते हैं कि राश्ट्रपती का चुनाव किस तरह से होता है ध्यान रखिए राश्ट्रपती का चुनाव अप प्रत्यक्ष रूप से लोगों द्वारा किया जाता है राष्टरपती को चुनने हम नहीं जाते हैं लेकिन वह अपरत्यक्ष रूप से लोगों के द्वारा ही उसका चुनाउ होता है अभी चुनाउ पद्यती आपने पढ़ा होगा तो चुनाव पदिती जो है वह दो प्रकार से होती है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष जैसे आप जाकर खुद वोटिंग करते हो और कभी-कभी क्या होता है जिसे आपने चुनकर लोग सभा या राज्य सभा में भेजा है वो लोग ही वहां के प्रमुख की न्यूप्टी कर चुनकर बेजा है प्रत्यक्ष रूप में वो आपके द्वारा चुने नहीं करते बल्कि उनके द्वारा चुने गए संसर सदस्यों और राज्यों की विधान सभाओं के सदस्यों द्वारा राश्ट्रपती का चुनाव किया जाता है जिसे आपने जिसे चुनकर आपने लोगसभा और राज्य सभा में भेजा है उनके द्वारा ही लोगसभा और र राश्रपती का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है तो उत्तर स्वरुप हमें मिलता है कि राश्रपती का चुनाव यहाँ पर राश्रपती का चुनाव संसत के लोगों के द्वारा किया जाता है राज्यों के विधान सभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है सलसद सदस्य और राज विधान सभा के सदस्यों के गुट को निर्वाचन मंदल कहा जाता है अब यहाँ पर एक प्रश्ण बनता है कि निर्वाचन मंदल किसे कहते हैं तो उत्तर स्वरूप हमें मिलता है कि सलसद और विधान सभाओं के जो सदस्यों के समू होते हैं उनको मिलाकर निर्वाचन मंडल बनता है और उसी को हम कहते हैं निर्वाचन मंडल अर्धाट संसन और विधान सभाओं के सदस्यों के समूह को निर्वाचन मंडल कहते हैं अब आगे हम देखेंगे कि राष्ट्रपती की योग्यता की कौन सी शर्ते हैं क्या किस प्रकार का विक्ति जो है राष्ट्रपती के लिपद के लिए योग्या होता है तो राष्ट्रपती का कार्यकाल प्रमुक्त पांच वर्ष का होता है तो एक प्रेशन बनता है कि राष्ट्रपती का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है तो हमें उत्तर स्वर उप्पिलता है कि राष्ट्रपती का कार्यकाल पांच वर्षों का होता है राश्ट्रपति पत का चुनाव लड़ने वाला व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए या उसकी पहली शर्त है योगिता की शर्त है कि अगर कोई व्यक्ति राश्ट्रपति पत के लिए चुनाव लड़ता है तो वह भारत का नागरिक होना चाहिए दूसरी शर्त है उसकी आयूपैति स्वर्ष पूर्ण होनी चाहिए यहाँ दो योग्यताएं जिस व्यक्ति के अंदर है वह व्यक्ति राश्ट्रपती पद के लिए चुनाम लड़ सकता है यहाँ पर एक प्रेश्न माउक्ता है कि राश्ट sopratipatik योग्यता के कौन सी सर्ते राश्टों 법्यत के योगिता की चुनाव लड़ने व्यक्ति भारत का प्रमुक नागरिक होना चाहिए और दूसरा है कि उसकी आयू 35 वर्स से पूर्ण होनी चाहिए, मतलब 35 वर्स हो जानी चाहिए राश्वदी पद पचुने गए वेक्ति को अपना पद स्विकारते समय सपत लेनी पड़ती है उसके अनुसार सविधान की रक्षा करना और सविधान के अनुसार शासन चलाना या नहीं यह देखने की जिम्मेदारी होती है तो यह देखने की जिम्मेदारी राश्ट्र पती की होती है तो राश्ट्रपती की जिम्मेदारी कौन सी होती है कि किस प्रकार से सासन को चलाना है यह सब देखने का कार्य जो है राश्ट्रपती का होता है प्रधार मंत्री और मंत्री मंडल की सलाह से राश्ट्रपती सासन चलाते है तो यहां पर प्रश्ण बनता है कि राश्ट्रपती किसकी सलाह से सासन चलाते हैं तो राश्ट्रपती प्रधान मंत्री और सासन प्रधान मंत्री और मंदल की सलाह से ही वो सासन चलाते हैं सविधान के रक्षा की जिम्मेदारी राश्ट्रपती की होती है परांतु अगर राष्ट्रपती का कोई आचरन सविधान का उलंगन करने वाला हो तो उन्हें उनके पद से हटाने का अधिकार संसत को होता है तब देखेंगे कि किस तरह से यहां पे राष्ट्रपती पद सेव्यक्ति को हटा जाता है तो अगर वह अपने उसका कोई आचरन जो है वह सविधान का उलंगन कर रहा है तो संसत के जो प्रमुख हैं वह उन्हें उनके पद से हटा सकते हैं और इस प्रक्रिया को महाभियोग प्रक्रिया कहा जाता है अब यहाँ पर एक प्रश्ण बनता है कि महाभियोग प्रक्रिया किसे कहते हैं तो उत्तर सोरूप हमें मिलता है कि यदि राश्ट्रुपती का कोई आचरन सविधान का उलंगन करता है तो ऐसी स्थिति में संसत को उन्हें कारेकाल पूर्ण होने के पहले क्योंकि उनका कारेकाल जो हता है वह पात साल का होता है लेकिन कारेकाल पूर्ण होने के पहले उन्हें के पद से हटाने का हटाने की जो प्रक्रिया होती है उसे महाभीयोग कहते हैं यदि राश्ट्रपती से सविधान का उलंगन हुआ या किसी सदन द्वारा ऐसा आरोप लगाया गया है तो दूसरे सदन द्वारा उन आरोपों की जाच परताल भी की जाती है इस तरह से लोग सभा और राजी सभा दोनों सदनों के विशेश बहुमत से अगर दो तिहाई से प्रस्ताव पारित होना अवश्यक है उसके बाद ही राश्ट्रपती को उसके पद से हटाया जा सकता है अब इसी कड़ी में हम आगे देखेंगे कि राश्ट्रपती के प्रमुख कारिय क्या है और उसके अधिकार क्या है कारिया और अधिकार इन दोनों के विशे में हम चर्चा करेंगे तो सविधान द्वारा राश्ट्रपती को कई सारे कारिय प्रदान किये गए है जैसे पहला है कानून संबंदी अधिकार अभी कानून संबंदी अधिकार राश्टरपती को दिये गए है तो राश्टरपती को क्या करना होता है राश्टरपती को संसत का सत्र बुलाना होता है स्थगित करना होता है संसत का संदेश भेजना होता है लोकसभा के पूर्णविधी के बाद या समय से पहले बर्खास्त करना ये सभी अधिकार राष्ट्रपती को प्राप्त हैं और ये सभी जिम्मेदारिया जो है राष्ट्रपती को निभानी होती हैं इसके अलावा यहाँ पर लोकसभा और राज्य सभा द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपती के हस्ताक्षर होना अवश्यक है उनके हस्ताक्षर के बिना कोई भी विधेयक कानून में परिवर्तन नहीं होता है ध्यान में रखिए राष्ट्रपती जो है वह महत्वपूर्ण का होता है अगर कोई कानून यहाँ पर लोकसभा और राज्य सभा ने पारित किया है और कोई नया कानून बनाना है तो उसे सरप्रतम राश्रपती का हस्ताक्षर होना आवश्यक है क्योंकि राश्रपती के हस्ताक्षर के बिना कोई भी विधेयक कानून का जो कच्चा प्रारूप होता है उसे विधेयक करते हैं तो कोई भी विधेयक जो है वह कानून में परिवर्तित नहीं होता है अगला है कि राश्ट्रपती प्रधान मंत्री की नियुक्ती करते हैं तो प्रधान मंत्री की नियुक्ती कौन करता है राश्ट्रपती और उनके द्वारा सुझाएगे व्यक्तियों की मंत्री पद पर नियुक्ती करते हैं चुनाव या नियुक्ति कौन करता है। तो प्रधान मन्तरी मंदल की नियुक्ति के की जाती है राष्ट्रपती उच्छतम और उच्छ न्यालय के न्याय अधिशों की न्यूक्ति करते हैं तो राश्रपति किन पदों की नियुक्ति करता है तो राश्रपति पदान मंद्री मंदल उच्च तम और उच्च न्यालय के नियाया धीशों की नियुक्ति करता है और साथी साथ राज्यों के राज्यपाल मुक्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य महत्पूर्ण पदों पर जो व्यक्ति हैं, उन सभी की नियुक्ति राश्ट्रपती के द्वारा ही की जाती है। राश्ट्रपती भारत के तीनों रक्षादल के सर्वोच प्रमुख होते हैं। खाले सान के लिए यहाँ पर पूछा जा सकता है कि खाले सान भारत के तीनों रक्षा दलों के सर्वच्य प्रमुक होते हैं तो सर्वच्य प्रमुक कौन होता है राष्ट्रपती भारत के तीनों रक्षा दलों के सर्वच्य प्रमुक होते हैं युद्द और शांती संबंधी सभी निर्णे राष्ट्र पती लेते हैं तो यह पर प्रश्ण बनता है युद्द और शांती से संबंधी सभी निर्णे कौन लेता है तो युद्ध और शांती से संबंदित सभी निर्णे राष्ट्रपती के ध्वारा लिये जाते हैं। राष्ट्रपती को कुछ न्यायलीन अधिकार भी प्राप्ते हैं जैसे किसी व्यक्ति की सजा को घटाना, सजा की तीवरता कम करना, अत्वा अपवादात्मक परिस्थिती में मानवतावादी भूमिका से सजा कम करने का यरद करने का अधिकार भी राष्ट्रपती को प्राप्ते हैं। तो किसी की भी सजा को बढ़ा सकता है, कम कर सकता है, या कोई अगर स्थिती आई की अपवादत्मक परिस्थिती आई जहां पर मानवतावादी को बना कर रखना है, तो ऐसी स्थिती में वहाद किसी की भी सजा को कम यरद कर सकता है। देश में आपात्कालिन परिस्थिती पत्पन्न होने पर राश्त्रपती को आपात्काल गोशित करने का अधिकार प्राप्तव होता है। तो देश में आपातकल कौन घोशित करता है तो देश में आपातकल राष्ट्रपती द्वारा घोशित किया जाता है राश्ट्री आपातकल सविधान के तीन प्रकार आपातकल के दिये गए हैं जिसमें पहला है राश्ट्री आपातकल, दूसरा है राज्यों में आपातकल, अत्वा राश्ट्रपती सासन और तीसरा है आर्थिक आपातकल तो आपर एक प्रश्ण बनता है कि आपातकाल की कितने प्रकार हैं तो आपातकाल के तीन प्रकार है राश्ट्री आपातकाल, राज्यों में, आपातकाल, राश्ट्रपती सासन और आर्थिक आपातकाल राश्ट्रपती की अनुपस्तिती में उप राश्ट्रपती उनके अधतर दाईतों का निर्वाह करता है आर वा संसत के दोनों सद्रों के सदस्यों दॉरा किया जाता है यहां पे एक प्रश्ण और पूछा जा सकता है कि उप राश्ट्रपती का चुनाव कौन करता है तो उप राश्ट्रपती का चुनाव संसत के दोनों सदन अर्थात लोगसभा और राज्यसभा के सदस्यों के दारा किया जाता है तो इस तरह से आज जो है हमने देखा कि कार्य अधिकारी मंदल में राश्ट्रपती किस तरह से कार्य करता है उसकी कौन से अधिकार है उसकी शर्ते कौन से हैं और किस प्रक्रिया द्वारा राश्ट्रपती को उसके पद से हटाया जा सकता है उसका चुनाव किस तरह से किया जाता है इसके बारे में हमने देखा